बिहार सरकार ने राज्य में पंचायच चुनाव कराने की मंजूरी दे दी है बताया जा रहा है कि इस बार राज्य में 10 चरनों में पंचायच चुनाव कराए जाएंगे इसके साथ ही पंचायज चुनाव से जूड़ी एक और बड़ी जानकारी सामने निकल कर आ रही है दरसल इस बार पंचायज चुनाव EVM के जरिये ही कराय जाएंगे बिहार में ऐसा पहली बार होगा जब पंचायज चुनाव EVM से कराय जाएंगे मंगलवार की साम हुई नितीज कैबिनिट के बैठक में पंचाय चुनाओ के संबंद में सरकार द्वाराया बड़ा फैसला लिया गया है दरसल चुनाओ आयोग की मंजूरी नहीं मिलने के कारण बिहार में पंचाय चुनाओ का मामला लटका परा था बिहार सरकार EVM के सहाय वोटिंग कराना चाह रही थी लेकिन EVM के प्रयोग के लिए चुनाओ आयोग के मंजूरी जरूरी थी चुनाओ आयोग ने बिहार के पंचाय चुनाओ के प्रयोग के मंजूरी नहीं दी थी इसके खिलाप राज्य निर्वाचन आयोग ने कोट का रूट किया था आपको बता दें कि मंगलवार की साम हुई कैबिनेट की बैठक में EVM के जरिये ही पंचायच चुनाओ कराने का फैसला लिया गया है सरकार पंचायच चुनाओ के लिए 90,000 EVM खरीदेगी राज्य कैबिनेट ने पंचायच चुनाओ के लिए 122 करो रुपाई खर्च करने की मंजूरी दे दी है सुबे में 10 चर्नों में पंचायच चुनाओ होगा इसमें वाड सदस, पंच, सरपंच, मुखिया, पंचायच समीती सदस और जिला परिसत सदस्यों को चुना जाएगा वहीं आरक्षन प्रनाली में कोई बदलाव नहीं होगा हलाकि बिहार में बरे पैमानों पर पंचायचों का पुनरगठन भी हुआ है कई पंचायचों को नगर निकायव में सामिल कर लिया गया है लेकिन सरकार ने इस बार भी पंचायचों में आरक्षन की पुरानी विवस्था को ही लागू करने पर फैसला लिया है यानि जो सीट जैसे पिछली बार आरक्षिक थी वही सीट इस बार भी पंचायत चिनाव में आरक्षित रहेगी गौरतलब है कि 300 ग्राम पंचायते पूरी तरह नगर निकाई का हिस्सा बन चुकी है वहीं कई ग्राम पंचायतों का कुछी हिस्ता नगर निकाय में सामिल हुआ है ऐसे करीब 200 ग्राम पंचायतों का पुनरगठन किया जा रहा है इसकी करवाई जिलों में चल रही है मिली जानकारी के मुताविक ग्राम पंचायतों के पुनरगठन के बाद भी उनका आरक्षन में कोई बदलाव नहीं होगा वर्स्थ 2026 के पंचायद चिनाव के पहले तक या प्रभावी रहेगी इसके लावा पंचायद चिनाव में EVM की खरीद के लिए कैबिनेट ने 122 करोड की स्विक्रिती दे दी है मालूम हो कि पहली बार पंचायद का चिनाव EVM के माद्यम से कराने का निर्ने लिया गया है इसके त्यारी पहले से ही चल रही है पंचायद चिनाव के लिए 15,000 कंट्रोल यूनिट और 90,000 बैलेट यूनिट की खरीद की जानी है पंचायद चिनाव में सभी 6 पदों के लिए अलग-अलग EVM होंगे मदाता बूत पर जाएंगे और सभी पदों के लिए अलग-अलग EVM के माद्यम से वोट डालेंगे पंचायद और ग्राम के चिनाव में 1,500,00 सधिक प्रतिनिदियों का निर्वाचन होता है प्राप्त जानकारी गनुसार चिनाव के अधि सूचना कभी भी जारी हो सकती है वहीं राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत चिनाओं में सभी पदों पर नामांकन के लिए शुल्क भी तै कर दिया है राज्य निर्वाचन आयोग ने सभी जिलों के डियम को निर्देश दिया है कि पंचायत वा ग्राम का चहरी चुनाओं को लेकर अपनी त्यारी पूरी कर लें राज्य पाल द्वारा बिहार में पंचायत चुनाओं के अधी सूचना किसी भी दिन जारी की जा सकती है अधी सूचना जारी होने के बाद डियम अपने जिले में सभी छा पदों के नमांकन, नमांकन पत्रों की जाच, समय और प्रत्यासियों के नमांकन वापस लिए जाने की सूचना प्रकासित करेंगे तो अभी के लिए बस इतना ही, बिहार की हर छोटी बारी खवरों से रूबर नकले देखते हैं बिहारी नूज, धन्नवाद